प्रदेश में अप्रैल महीने से शुरू होने वाली चारधाम यात्रा को सुरक्षित बनाने के लिए प्रदेश सरकार ने तैयारियाँ शुरू कर दी हैं और इस बार चारधाम की यात्रा को शांतिपूर्वक तरीके से संपन्न करने के लिए चारधाम यात्रा मार्गों पर 170 ड्रोन से नजर रखी जाएगी। हालाँकि बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता हनी पाठक ने बताया कि प्रदेश में आने वाले श्रद्धालुओं को किसी तरह की दिक्कत ना हो और यातायात व्यवस्था सही तरीके से हो, इसके लिए चारधाम यात्रा मार्गों की निगरानी ड्रोन कैमरों से की जाएगी, जिससे कि यात्रा मार्गों की मौजूदा स्थिति का पता लगाया जा सके और उसी के साथ प्रदेश की सरकार चारधाम यात्रा पर आने वाले श्रद्धालुओं की व्यवस्था और सुरक्षा को लेकर लगातार काम कर रही है।
चारधाम यात्रा पे हर जगह से कहा जा सकता है कि पूरे देश से लोग यहाँ पर आते हैं। तो सुरक्षा की दृष्टि से मैं स्वयं क्या पूरे जो हमारे तीर्थ यात्री आते हैं वो भी इसको मानेंगे कि सुरक्षा की दृष्टि से बहुत ही अच्छा कदम है और ठोस कदम है जो हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी पुष्कर सिंह धामी जी ने निकाला है इसको देखते हुए, क्योंकि हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे केदार बद्री जी को भी लेकर और ऑल वेदर रेड रोड को भी लेकर अगर आप देखें तो Uttarakhand में उन्होंने कितना ज्यादा सौगातें दी हैं, इन सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए जो हमारे Uttarakhand के पर्यटक स्थल हैं उनमें ये जो ड्रोन की निगरानी है, ऑल वेदर रोड है और काफी चीजें हैं जो कि रखना चाहिए और रखने रखते रहना चाहिए। इस कारण ये जो ड्रोन कैमरे की निगरानी है इसको मैं सही मानती हूँ और हमारा पूरा भारतीय जनता पार्टी संगठन से लेकर जो तीर्थयात्री आएँगे उसको भी वो अच्छा ही मानेंगे, क्योंकि सुरक्षा की दृष्टि से ये बहुत ही अच्छा और ठोस कदम है।